मेरे परिवार जनों विख्षिद भारत संकल्प यात्रा ऐसे लोगों तक पहुंचने का बहुत बड़ा माध्यम बनी है जो अब तक सरकार की योजनाओं से नहीं जूड़ पाए इशेश शुरू हुए अभी एक महिना भी नहीं हुआ है दो तिन हपते ही हुए है लेकिन यह यात्रा चालीस हजार चे जादा ग्राम पंचायत और कई शहरों तक पहुंच चुकी है यह बहुत बड़ी बात है कि इतने कम समय में अब तक सवा करोड से अधिक लोग मोधि की गारंटी वाली गाड़ी तक पहुंचे हैं उसका स्वागत किया है उसको समझने का प्रयास किया है उससे जूर्णे की कोशिस किया उसको सफल करने का काम किया है लोग इस गारंटी वाली गाड़ी का अभार प्रगटुम से कर रहे हैं स्वागत कर रहे हैं और मुझे बताया गया है कि कई जगों पर कायरकम शुरू होने से पहले ही कई तरह की गतिविद्या पूरी की जा रही है याने मैं देखता हूँ कि एसे एक कायरकम को जिसके साथ कोई बड़ा नेता नहीं है सिरफ भारत को आगे बढ़ाना है हमारे गाउं को आगे बढ़ाना है हमारे परिवार को आगे बढ़ाना है सरकारी योजनाओं का लाब लेकर के आगे बढ़ना है इतने से एक संकल्प के लिए ये गारंटी वाली गाड़ी पहुंचने से पहले गाव वाले ने जो काम किया है वो जो जानकारिया मुझे मिली है बहुत दूर जैसे कुछ गावों में एक-एक सब्ता तक बड़ा स्वच के भियान में कुछ गावों में बताया गया कि सुबह एक गंटा प्रभात फेरी कर रहें गाव गाव लोगे के जागरुती त्रीना रहें कुछ जगा पे स्कूलों में जो प्राफ्षना सबाई होती है तो वहां जो जागरुत टीचर है उन्होंने विक्सित भारत क्या है आजादी के सौ साल होंगे तब तक कैसे आगे बढ़ना है यह बच्चे तब 25-35 साल के हो जाएंगे तब उनका वविश्य कैसा होगा इन सारे विश्यों की स्कूल में चर्चाय कर रहे हैं आजकल और ऐसे जागरुत जो सिक्षक है वो भी लोगों को सिक्षित कर रहे हैं औ तो गाव के फुल, पत्ते, पौधे लेकर के कहीं सुखे पत्ते जोड़ करके बहुत बड़ी बड़ीया रंगोलिया बनाई है अच्छे नारे लिखें हैं लोगोंने कुछ स्कूलों के अंदर नारे लिखने की स्परदाई हुई है मुझे बताया गया है कि कुछ गावों म तो guarantee वाली गाड़ी आने पर हर घर के दर्वाजे पर जिस दिन आने वाली ति उसके एक दिन पहले शाम को लोगों ने घर के बार दिया जलाया ताकि पूरे घाओ में guarantee वाली गाड़ी का एक वाताण बन यानि यह जो लोगों का है और कुछ लोग तो मैंने सुना कि गाउं के बहारे हैं गाड़ी आने वाली हैं तो पुजा का सांमा लेकर कर आृती लेकर के फूल लेकर के गाउं के दर्वाई मैंने गाह। के बाहर जो पैड़ होता है नाका होता है या गेट होता है वहां तक गए और गाड़ी का स्वागत करते हुए अंदर तक ले गए नारे बोलते बोलते याने पूरे गाउं में जैसे उत्सव का वहांत वातां बता जिया मुझे जानकर भी अच्छा लगा कि हमारी पंचायतों ने विक्सीद भारत संकल क्यात्रा के स्वागत के लिए हर गाउं में अच्छी स्वागत समित्या बनाई है गाउं के सब बड़े बुजूर्ग समात के सभी वर्क के लोग सबको स्वागत समित्यों में जुड़ा है और स्वागत समित्य के लोग इसका स्वागत करने के लि गोशना हो रही है है अब तो मैंने कोशिज की है किए बहु जर्आ एक दो दिन क्या सब्ते पहले बता दो भूछ फणनी तारीक को आएगा डिगनी तारीक को आएगा इतने बज़ाएगा तो गांवालों के इतना उत्सा आ है तो पहले से अगर पदा चलेगा तो ज़्यादा तैयारिया करेंगे और जिन गाउं में गाड़ी जाने वाली नहीं अगल बगल के दो त्यार 5 किलोमेटर चोटे-चोटे कस्बे होते हैं उनको भी बुला सकते हैं स्कूल के बच्चों से लेकर बुजुरकों को भी इस योजना में सामिल किया जा रहा है और मैंने देखा उसमें सेलफी पॉइंट बनते हैं इतनी सेलफी लोग ले रहे हैं और गाउं के भी मात आएं बैने मुबाइल फॉन का उप्योग करना सेलफी लेना और ये सेलफी मैं देखता हूं इतने खुशन जराते हैं लोग और मुझे संतोस हैं कि जैसे जैसे यह यात्रा देश कोने कोने में पहुंच रही हैं लोगों का उत्सा और जाज़ा बढ़ता जा रहा है ओडिशा में जगए जगए पारंपारी ट्राइबल डांस से नृत्य करते हैं देख्ष खासी हिल के मुझे कुछ लोगों ने फोटो भेज़े उसका वीडियो बेजा वेस्ट खासी हिल के रामब्राय में कारकम के दरवान थानिये लोगों ने कूप सुन्दर सास्क्रीतिक कारकम किये नृत्य का अयोजन किया अंडामान और लक्षद्विप दूर दू कोई पूस्ता ने ऐसे हिलागे इतना बड़ा शांदार कारकम लोग कर रहे हैं और बड़ी खुबसर्ती के लिए किये जा रहे हैं करगील में जहां अब तो बर्ब गीरी हैं वहाँ पर भी स्वागत कारकम में कोई कमीन अजर नहीं आ रही है मुझे अभी बताए एक कारकम में अभी तो बोले आज पास के लोग इतनी बड़ी मात्रा में चोटा सा गाउं था लेकिन चार साड़े चार हजार लोग इखटे हो गए ऐसे अंगिनित उधारन रोज देखने को मिल रहे हैं वीडियो देखने को मिल रहा हैं पूरा सोशल ब्रड़ी मैं तो कहूंगा कि इन कामों की तयारियों करें जो कामों रहे हैं साइद मुझे तो पूर्य पता भी नहीं होगा इतनी विवीत्यतायं लोगों की है इतनी उसमें नए रंग भर दिये हैं नया उत्सा भर दिया है मुझे तो लगता है इसका बहुत बड़ी लिस्ट बनानी चाहिए ताकि गारंटी वाली गाड़ी जहां जहां पहुंचने वाली है उनको भी तैयरी करने के लिए काम आजाए यह सारे सुजाव जो लोगों की मदद मिलेगी जहां यह गारंटी वाली गाड़ी पहुंचने वाली हैं जो करना चाहता है लेकिन क्या करना उपता नहीं है उनका आइडिया मिल जाएगा